नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज का हमारा विषय है अंगूठे पे पाए जाने वाले कुछ चिन्हों के विषय में, जिनका शुभ अशुभ प्रभाव क्या हमारे जीवन में पड़ता है, इसकी हम आज चर्चा करेंगे। ये हमारा अंगूठा होता है। अक्सर हम देखते हैं अंगूठे पर कई प्रकार के चिन्ह होते हैं, निशान होते हैं। इन निशान का क्या अर्थ होता है, ये हम जानने की आज कोशिश करेंगे। इसमें सबसे पहला है अंगूठे पे बनने वाला इस प्रकार का यब का चिन्ह। इस प्रकार से एक यब का चिन्ह बनता है, इस प्रकार से यब, जिसे लोग जौ कहते हैं, यब कहते हैं, इस प्रकार से गोलाकार टाइप का। अगर आपके अंगूठे में इस प्रकार का यब का चिन्ह बनता हो, ये काफी शुभ चिन्ह माना जाता है। ऐसे जातक के पास में अचल संपत्ति काफी होती है। अचल संपत्ति में भूमि, घर, मकान, बंगला इत्यादि आता है। ऐसे जातक को विशेष लाभ होता है। कोई ये कार्य करते हैं, बिजनेस करते हैं, इसमें इनको अचानक से तरक्की मिलती है, अचानक से धन का लाभ होता है। ऐसे जातक को लॉटरी, सट्टा इत्यादि में भी विशेष लाभ देखा जाता है। ये धन, ये जो यब का चिन्ह है, ये विशेष शुभ माने जाते हैं और अच्छे माने जाते हैं। इसके अलावा दूसरी जो चिन्ह है कुछ इस प्रकार से पाई जाती है। इस प्रकार से कोई चिन्ह पाई जाती है। ये अंगूठे के मध्य भाग में, इसमें तीन भाग होता है, एक, ये दो और तीसरा भाग जो अंगूठे का होता है ये इसका शुक्र का क्षेत्र होता है। ये शुक्र का क्षेत्र होता है जो हमारी आयु रेखा इस प्रकार से बांटती है। तो इसमें पहला भाग, दूसरा भाग, ये तीसरा भाग होता है। तो मध्य भाग में अगर कुछ इस प्रकार से चिन्ह पाया जाए, जिसे धनुष का चिन्ह कहा जाता है, इस प्रकार से अगर मध्य भाग में चिन्ह पाया जाता है तो यह चिन्ह भी काफी शुभ माना जाता है। ऐसे जातक की प्रसिद्धि दूर दूर तक होती है। जिस भी कार्य क्षेत्र में कार्य करेंगे इनकी प्रसिद्धि और कीर्ति दूर दूर तक फैलेगी। ये काफी यशस्वी होते हैं, इनकी कीर्ति फैलती है, यशस्वी होते हैं और समाज में काफी प्रतिष्ठित होते हैं। समाज में प्रतिष्ठित होते हैं, लोग इनका मान सम्मान देते हैं। साथ में इनके पास में संपत्ति के मामले में ये राजा होते हैं। इनके पास किसी भी तरह की किसी भी तरह की कोई धन की कमी नहीं होती, संपत्ति की कमी नहीं होती। ये थे दूसरे चिन्ह। अब हम तीसरे चिन्ह की बात करते हैं। तीसरा चिन्ह है, एक चिन्ह होता है जिसे काला तिल बहुत आदमी के अंगूठे पे पाया जाता है। तो काला तिल के विषय में है कि अंगूठे के किसी भी पर्व पे अगर आपका काला तिल इस प्रकार से काला काला रेड, मैं रेड तिल की बात नहीं कर रहा, मैं काला काले तिल की बात कर रहा हूँ। तो काला तिल वाले जातक कुछ ऐसे होते हैं कि ये बोलने की कला इनके पास बहुत ज़्यादा होती है, बोलने में बहुत माहिर होते हैं, जिसके कारण लोग इसे बोलते हैं वाचाल आदमी है। साथ में ऐसे जातक इनकी जो होती है अंदर की इच्छा शक्ति इतनी मजबूत होती है कि ये किसी भी चीज़ पे अड़े हुए रहते हैं, अड़ियल टाइप के होते हैं, जिसे लोग कहते हैं कि ये अड़ने वाला आदमी, हठी आदमी। लोग इसको हठी आदमी भी बोल देता है कि ये हट करता है, हर चीज़ में अपनी जीत को देखने वाला होता है।
ऐसे व्यक्ति किसी भी चीज़ की बात से किसी को भी काटने की कोशिश करते हैं और ये काफ़ी गुणी भी होते हैं। बात के चीज़ के मामले में, बोलने के मामले में काफ़ी गुणी ही होते हैं। ये हर चीज़ को दूध का दूध, पानी का पानी करने का प्रयास करते हैं, जिसके कारण इन्हें अत्यधिक बोलना पड़ता है। लोग इन्हें बाचाल और ज़्यादा बोलने वाले, बकबक करने की भी श्रेणी में लोग रखते हैं। अगर अन्य अन्य चिन्ह शुभ हो तो ये अच्छे विषय पर अच्छा बोल सकते हैं, लेकिन हथेली के अन्य चिन्ह अगर अशुभ हो तो ये बिना कारण बोलने वाले व्यक्ति भी हो जाते हैं। कभी-कभी अत्यधिक बिना किसी कारण के भी बहुत ज़्यादा बोलते हैं, तो लोग इन्हें विशेष प्रतिष्ठा नहीं देते हैं। साथ में ये तिल ये दर्शाता है, ऐसे लोग यात्रा प्रेमी होते हैं और काफ़ी दूर दूर की सदूर देश की यात्रा भी ये करते हुए देखे जाते हैं। और एक अन्य चिन्ह के विषय में बात करेंगे, वो होता है इस प्रकार से कोई प्लस, जिसे प्लस या धन चिन्ह कहते हैं हिंदी में। ये धन का चिन्ह इस प्रकार से होता है प्लस। अगर ऐसा चिन्ह आपके अंगूठे पर पाया जाता है तो यह चिन्ह एक विशेष शुभ नहीं, लेकिन ऐसा चिन्ह अक्सर लोगों के हाथों पे देखा जाता है। यह दिखलाता है कि कोई ऐसा व्यक्ति जो आपके साथ काफ़ी संपर्क में था, काफ़ी अच्छे रिलेशन थे आपके साथ, बहुत ही प्रेम संबंध में आप लोगों ने एक लंबा समय बिताया, चाहे पुरुष हो या महिला हो या घर का कोई सदस्य हो, उनसे आपके अलगाव को दिखलाता है, उनसे वियोग को दिखलाता है, चाहे कोई भी हो, इसमें कोई भी हो सकता है, आपके फ्रेंड भी हो सकते हैं, घर के सदस्य भी हो सकती है, आपकी पत्नी भी हो सकती है, पति भी हो सकते हैं। तो किसी एक नज़दीकी व्यक्ति जिसके साथ आपने बहुत ही लंबा समय, बहुत ही सुखपूर्वक और अच्छे से बिताया, उसके साथ अलग होने की बात को दिखलाता है, अलगाव को दिखलाता है। तो आज के अंक में इतना ही था। अंगूठे की कुछ शुभ और अशुभ चिन्हों के विषय में बात की हमने। मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद।